देखिए, अगर आपके पास एम आई रेडमी का कोई सा भी फ़ोन है और आप उसमें कॉल सेटिंग्स को करना चाहते हैं तो कॉल सेटिंग्स आप कैसे करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहले आपको आपके फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है और उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है नीचे। यहाँ पर आप देख पाएंगे ऐप्स, यानी कि एप्लीकेशन मैनेजर। तो उसके बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे सबसे ऊपर सिस्टम ऐप सेटिंग्स, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर स्क्रॉल कर लेना है नीचे और आप देख पाएंगे कॉल सेटिंग्स, तो इस पर क्लिक करना है। देखिए कॉल सेटिंग्स में सबसे पहले आपको अगर SIM card and mobile networks की सेटिंग्स करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। मोबाइल डेटा, डेटा रोमिंग और एमएमएस और एडवांस सेटिंग्स का भी आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। उसके बाद देखिए अभी लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि गूगल ने जो भी third party auto call recording की ऐप्स थी वो ब्लॉक कर दी हैं। तो आप अब आपको आपके फ़ोन से ही कॉल रिकॉर्ड करनी होगी। तो यहाँ पर आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से अपने फ़ोन में कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर आपको कोई दूसरे नंबर पे कॉल को फॉरवर्ड करना है तो यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग की सेटिंग्स भी आपको मिल जाती है। आप अपने फ़ोन को किसी दूसरे नंबर पर फॉरवर्ड कर सकते हैं। देन यहाँ पर आपको कॉल वेटिंग की ऑप्शन मिल जाती है। अगर कॉल करते वक्त अगर आप बिज़ी हैं, किसी और से कॉल कर रहे हैं और उसी वक्त कोई और आपको कॉल लगाता है तो सामने वाले को आवाज़ आएगी, मतलब कि अभी वो बिज़ी हैं, किसी और से बात कर रहे हैं, आप थोड़ी देर बाद कॉल करें या वेट करें। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर incoming call settings मिल जाती हैं। तो इंक्रीज़ ringtone वॉल्यूम, अगर आपको ringtone की वॉल्यूम बढ़ानी है तो आप यहाँ पर इंक्रीज़ कर सकते हैं, इसे ऑन रख सकते हैं। फ्लैश when ringing, जब भी किसी का कॉल आता है तो आपकी जो फ्लैश लाइट होती है वो जलबुझ जलबुझ करने लगेगी अगर आप इसे इनेबल करते हैं तो। Then proximity sensor, जब जब आप किसी को कॉल लगाते हैं और अपने कान के पास रखते हैं तो आपकी फ़ोन की डिस्प्ले अपने आप ही बंद हो जाएगा, तो ये बहुत काम की चीज़ है। और म्यूट फर्स्ट रिंग, यानी कि जब कोई आपको अननोन नंबर से कॉल करता है और उसका पहला कॉल आपको उसके ringtone सुनाई नहीं देगी, अगर वो दूसरी बार कॉल करता है तो आपको उसके ringtone सुनाई देगी। ठीक है, इसी तरीके से आइडेंटिफाई अननोन नंबर्स का ऑप्शन है। ब्लॉक लिस्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है, यहाँ पे आप ब्लॉक कर सकते हैं, अनब्लॉक कर सकते हैं। अगर आपको कोई डिस्टर्ब करता है तो उस नंबर को ब्लैक लिस्ट में डाल सकते हैं। लोकेशन इनेबल कर सकते हैं, कौन सी सिटी में है नंबर, आपको कहाँ का नंबर है वो पता चल जाएगा। ऑटो आंसर कॉल कर सकते हैं, आपको उठाना नहीं पड़ेगा कॉल को, ऑटोमेटिक ही कॉल उठ जाएगा। देन यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स है, यहाँ पर भी आपको बहुत से ऑप्शन मिल जाते हैं। Dial pad, touch tone, quick dial, redial automatically, missed call reminder, vibrate when your call is answered, call waiting notification, quick response, call barring, caller ID, fixed dialling number setup और ऐसा बहुत से ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो कुछ पूछना है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।